अब एपिसोड की स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि मार्शल जिलांग कहते हैं, टाइगर सेक्ट और ड्रैगन सेक्ट के पावर बहुत खतरनाक है, क्योंकि उनकी पूरी की पूरी आर्मी ही स्पिरिट मास्टर के आर्मी है। यही वजह है कि हमारे आर्मी उन्हें नहीं हरा पा रही है। लेकिन तभी हम देखते हैं कि कुछ और लोग जो टैंक्शन के दोस्त होते हैं बैटल अरेना में एंटर करते हैं, अपनी स्पिरिट एबिलिटी का इस्तेमाल करते हुए मार्शल एम्पायर के आर्मी को मारना स्टार्ट कर देते हैं। तभी हम फायर गर्ल को देखते हैं जो अपनी फायर स्पिरिट का इस्तेमाल करते हुए अपने बॉयफ्रेंड के साथ मिलकर एक यूनिफिकेशन टेक्निक का इस्तेमाल करते हैं, जिसके बाद इन दोनों का अटैक बहुत ही ज्यादा खतरनाक हो जाता है। वहीं दूसरी तरफ स्नो टीम अपनी आइस का इस्तेमाल करके फीनिक्स को बुला लेते हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि यह लोग हुआन एम्पायर के आर्मी पर भारी पड़ने लगते हैं। तब हमें पता चलता है कि टैंक्शन को हेल्प करने के लिए पूरे के पूरे एलिमेंट एकेडमी आए हुए हैं, जिसमें स्पिरिट मास्टर के कोई कमी नहीं है। वही उन्हें देख कर के मार्शल जिलांग खुश होते हुए कहते हैं, इन लोगों की हेल्प की वजह से अब हमारी आर्मी कम से कम लोग मारे जाएंगे। जिस पर ग्रैंड मास्टर कहते हैं कि हाँ यह सच है, इसलिए अब हमें देखना है कि टैंक्शन क्या करता है। तभी हम देखते हैं कि बैटल अरेना एक बहुत बड़ा ब्लास्ट होता है, जिनके पावर इतना ज्यादा होते हैं कि उसका इफेक्ट मार्शल जिलांग और ग्रैंड मास्टर तक पहुंच रहा होता है। इसके बाद हम देखते हैं कि टैंक्शन बिबडोंग पर काउंटर अटैक करने के लिए रेडी हो जाता है। वहीं दूसरी तरफ शू लगातार डेमन बेयर से फाइट कर रहे होते हैं। तब बिबडोंग कहते हैं, टैंक्शन तुम्हें क्या लगता है तुम्हारे गॉड टेक्निक के लिए खुद को प्रिपेयर नहीं किया है? और हम देखते हैं कि वो यह कहने के साथ ही अपने सेकंड गार्डियन स्पिरिट का नाइन्थ सोल टेक्निका का इस्तेमाल करती हैं। यह देख करके टैंक्शन बिबडोंग से कहता है, क्या तुम मेरी टेक्निक से डायरेक्ट फाइट करना चाहती हो? वहीं इसी बीच शू अपने टेलीपोर्शन टेक्निक का इस्तेमाल करके लगातार डेमन बेयर को पीट रहे होते हैं। यह देख करके बिबडोंग टैंक्शन से कहते हैं, उस जंगल में तुमने मुझे नहीं हराया था, वो तो सी गॉड की शैडो ने हरा दिया था, इसलिए अगर तुम्हारे साथ सी गॉड ट्राइडेंट नहीं होता तो तुम मेरे अपोनेंट बनने के लायक नहीं होते, इसलिए अगर मैं तुम्हें मार देती हो तो टियांडो आर्मी आसानी से हार जाएगी। इसके बाद हम देखते हैं कि बिबडोंग लगातार पावर को ऑब्जर्व करने लगते हैं। वही उसकी अटैक को देख करके टैंक्शन भी अपने सी गॉड ट्राइडेंट के थर्ड अटैक को लॉन्च करता है। इस पर बिबडोंग स्पाइडर एम्परर का इस्तेमाल करते हुए सिक्स्थ सोल टेक्निक को लॉन्च करते हैं, जिसे देख करके शू अपनी गोल्डन शील्ड का इस्तेमाल करते हुए डेमन बेयर को बिबडोंग के अटैक के सामने टेलीपोर्ट कर देती है। वही यह देख करके टैंक्शन हैरान हो जाता है। जिसके बाद हम देखते हैं शू इन दोनों के अटैक से बाल बाल बच जाते हैं, जिस पर बाकी के लोग डर की वजह से हैरान हो जाते हैं। तभी टैंक्शन टेलीपोर्ट टेक्निक का इस्तेमाल करके जल्दी से उसे वहां से निकालता है। इसके बाद हम देखते हैं कि टैंक्शन का ट्राइडेंट बिबडोंग को हिट कर देता है, जिसे बिबडोंग रोकने की कोशिश करने लगते हैं। वहीं दूसरी तरफ डेमन बेयर को बिबडोंग का अटैक हिट कर देता है। इसके बाद वो उस टेक्निक के अंदर जाकर मारा जाता है।
वहीं दूसरी तरफ बिबडोंग टैंक्शन के अटैक को रोक नहीं पाते हैं, जिसकी वजह से ट्राइडेंट बिबडोंग के दिल के आर पार हो जाता है। वही ऐसा होते हुए देख करके बिबडोंग के एल्डर्स को विश्वास नहीं होता है, क्योंकि उन लोगों ने यह कभी नहीं सोचा था टैंक्शन सी गॉड के टेक्निक को मास्टर कर लेगा। इसके बाद हम देखते हैं टैंक्शन का ट्राइडेंट अभी भी आगे बढ़ रहा होता है, इसकी वजह से उसके रास्ते में आने वाले सोल्जर्स मारे जा रहे होते हैं और लास्ट में वो ट्राइडेंट सीधा जेलिंग पास के अंदर घुसता है, जिसके बाद उनकी एनर्जी से कई सारी सोल्जर्स मारे जाते हैं। वहीं दूसरी तरफ टैंक्शन शू को ला करके आता है जो बेहोश हो चुकी होते हैं। वही ड्रैगनर ड्रैगन सेक्ट के चीफ भी इस अटैक से बाल बाल बचा होता है, जिसके बाद वो सोचता है अगर बिबडोंग का अटैक टैंक्शन को हिट करता तो वो जरूर मारा जाता, लेकिन उन्हें जीव ने बचा लिया। इसके बाद हम देखते हैं कि पूरे बैटल अरेना में बिबडोंग के टुकड़े भी कर रहे होते हैं, जिसके बाद हुहन एम्पायर के सोल्जर जेलिंग पास के हालत को देखकर डर जाते हैं और वहां से भागने लगते हैं। वही कुछ स्पिरिट मास्टर कहते हैं अगर बिबडोंग जैसा स्पिरिट मास्टर टैंक्शन से हार सकता है तो हम लोग क्या चीज। जिसके बाद हम देखते हैं कि हुहन एम्पायर के ज्यादातर स्पिरिट मास्टर वापस भाग रहे होते हैं। इन्हें देख कर के मार्शल जिलांग कहते हैं टैंक्शन ने बिबडोंग को हरा दिया है, इसलिए हुहन एम्पायर के प्रोटेक्शन परमिशन भी बेकार हो गया है। यह सुनकर के ग्रैंड मास्टर कहते हैं इस समय हुहन एम्पायर का ट्रूप्स डाउन है, इसलिए हमें उन पर अटैक करके उनको तोड़ना होगा।